Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Guys आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि दोस्तों हम अपने keyboard ka theme kaise change कर सकते हैं, वो भी बिना किसी एप्लीकेशन के। आप चाहो तो कोई कलर लगा सकते हो अपने keyboard के theme पे, ठीक है, उसके बैकग्राउंड में कोई कलर लगा सकते हो, या फिर गाइज आप बैकग्राउंड में कोई अपना फ़ोटो वगैरह जो भी कुछ हो उसे आप बहुत ही आसानी से लगा सकते हो। सो प्लीज़ गाइज आप इस video को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताने वाला हूँ। और video अच्छी लगेगी तो video को लाइक और शेयर करके हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए गाइज video को स्टार्ट करते हैं।
सो गाइस सबसे पहले यहाँ से हम अपने keyboard को ओपन करते हैं और यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हो यहाँ पे एक सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो गाइज़ आपको यहाँ पे एक theme का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपली यहीं पे क्लिक करना है। इस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो गाइज़ आप यहाँ से अपने theme का जो कलर है, ठीक है, उसे change कर पाओगे। जैसे कि यहाँ पे डिफ़ॉल्ट है, ये सब डिफ़ॉल्ट theme है, और अगर आपको कोई कलर करना है तो ये जैसे कि आप देख सकते हो ये सभी कलर में आपको मिल जाएगा theme, ठीक है, इस तरीके से। सो आपको यहाँ पे प्रीव्यू भी इस तरीके का आपका keyboard जो है वो दिखने वाला है। सो इस तरीके से आप देख सकते हो, ठीक है। गाइज अगर आपको theme लगाना है तो अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका ये जो theme है गाइज लग चुका है, जैसे कि आप देख सकते हो। और गाइज फिर हमें इस theme को change करना है, ठीक है, इस कलर वाले theme को, तो यहीं पे क्लिक करेंगे, theme के ऑप्शन पे आएंगे और यहाँ पे आने के बाद आप चाहो तो यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट है उसको कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो ये सब डिफ़ॉल्ट है। अगर वही आपको इन सभी में से लगाना है कोई, जैसे कि आप देख पा रहे हो इतने सारे theme मिलते हैं, तो इनको दोस्तों डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड पे क्लिक कर दो, ये theme डाउनलोड हो जाएगा। अप्लाई कर दो तो ये theme अप्लाई हो चुका है। ये देखो बहुत ही अच्छा लगेगा दोस्तों ये सब theme. ये देखो कुछ इस तरीके से आपका theme लगेगा, मतलब आपका कलर ही पूरा change हो जाएगा बिना किसी एप्लीकेशन की, ये सब होने वाला है। फिर सेटिंग पे क्लिक करेंगे, अगर आपको कोई फ़ोटो लगाना है, ठीक है, तो यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हो माई theme का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे ही क्लिक कर दोगे सो गाइज़ आप अपने गैलरी में पहुंच जाओगे और यहाँ से जो भी आपको फ़ोटो लगाना है तो उस फ़ोटो पे आपको क्लिक करना है। लाइक हमें ये वाला फ़ोटो लगाना है तो हमने इस पर क्लिक किया। इसको आप चाहो तो जूम आउट कर सकते हो, ठीक है। आप नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करो, डन के ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे, अप्लाई कर दोगे तो ये गाइज़ आपका फ़ोटो लग चुका है, ये देख लो, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने फ़ोन के keyboard के theme को change कर पाओगे। वहीं अगर आप चाहते हो कि जो पहले हमारा था नॉर्मल वही रहे, तो उसके लिए फिर हम यहीं पे आएंगे, theme के ऑप्शन पे आएंगे और यहाँ पे डिफ़ॉल्ट जैसे कि आप देख पा रहे हो ये सभी डिफ़ॉल्ट है, तो हम डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर देंगे, अप्लाई कर देंगे। जैसे ही अप्लाई कर देंगे फिर हमारा जो theme है पहले जैसा हो चुका है।
सो I hope guys आपको ये video अच्छी लगी होगी। Video अच्छी लगी है तो video को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इस video में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।